आर एस अग्रवाल बुक का चैप्टर फोर सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन नंबर एक से लेके पाँच तक हम लोग करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा दो के घात साठ, तीन के घात अड़तालीस, चार के घात छत्तीस तथा पाँच के घात चौबीस में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो हमारे पास क्या क्या है? दो के घात साठ, तीन के घात अड़तालीस, चार के घात छत्तीस और पाँच के घात चौबीस। तो इसमें सबसे पहला काम जो हम लोग करते हैं, ये जो पावर होता है इनका एच सी एफ निकालते हैं। सबसे पहला काम क्या होगा हमारा, जो पावर है इनका एच सी एफ निकालेंगे, यानी साठ, अड़तालीस, छत्तीस, चौबीस, इनका एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ का मतलब होता है कि वो बड़ी से बड़ी संख्या जो इन चारों को विभाजित करे। तो इनमें से दो संख्या ले लेते हैं, छत्तीस और चौबीस, इनका एच सी एफ निकालते हैं। तो छत्तीस और चौबीस का एच सी एफ निकालने के लिए हम लोग छत्तीस को चौबीस से भाग देंगे तो चौबीस एक चौबीस हो गया, यहाँ आ गया आपका बारह, फिर बारह से चौबीस में भाग देंगे तो बारह दूनी चौबीस, ये पूरा पूरा खत्म हो गया। और जब शेषफल जीरो आ जाता है उस समय जो भाजक होता है वही एच सी एफ आ गया, यानी छत्तीस और चौबीस का एच सी एफ हमारा आ गया बारह। अब अगर ये बारह अड़तालीस और साठ को भी डिवाइड कर दे रहा है तो ये चारों का एच सी एफ हो जाएगा, तो बारह चौके अड़तालीस, बारह पंचे साठ, तो यही एच सी एफ हमारा इन चारों का हो गया। एच सी एफ आ गया बारह। अब हम लोग क्या करेंगे, दो के घात साठ है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, बारह गुणे पाँच। तीन के घात अड़तालीस है, इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन के घात बारह गुणे चार। चार के घात छत्तीस है तो चार के घात बारह गुणे तीन लिख सकते हैं, और पाँच के घात चौबीस है तो पाँच के घात बारह गुणे दो लिख सकते हैं। अब एक फार्मूला हम लोग यूज करेंगे कि ए के पावर एम इंटू एन कहीं पे लिखा है तो इसको हम लोग ए के पावर एम की होल पावर एन लिख सकते हैं। तो इसका यूज क्या करेंगे, जो दो के घात बारह गुणे पाँच है इसको हम लोग दो के घात पाँच अंदर ले लिया और जो पावर बारह था इसको ऊपर ले लिया। सब सब में यही काम करेंगे। तीन के घात बारह गुणे चार है तो तीन के घात चार को अंदर ले लिया, पावर बारह अलग कर लिया। चार के घात तीन हो गया अंदर और होल पावर बारह, ये पाँच के घात दो के होल पावर बारह। अब दो के घात पाँच का मतलब दो दुना चार दुना आठ दुनी सोलह दुना बत्तीस, बत्तीस के घात बारह ये हो गया। तीन के घात चार मतलब तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी के घात बारह हो गया। चार के घात तीन का मतलब चौंसठ और ये चौंसठ के घात बारह हो गया और ये हो गया आपका पच्चीस के घात बारह। अब देखिए यहाँ पे सबका पावर सेम है। अब जब पावर सेम रहता है तो जो आधार बड़ा रहता है, यहाँ पे आधार इक्यासी, यहाँ चौंसठ, यहाँ पच्चीस, यहाँ बत्तीस, तो आधार सबसे बड़ा किसका है, ये इक्यासी सबसे बड़ा है, तो ये सबसे बड़ी संख्या यही हमारा हो जाएगी इक्यासी के घात बारह। और इक्यासी के घात बारह किसकी जगह पे लिखी गई थी, तीन के घात अड़तालीस पे, तो तीन के घात अड़तालीस हमारी सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी और ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन हम लोग करते हैं, ये है three plus one by root three plus one upon three plus root three plus one upon root three minus three, इसको सिंप्लीफाई करना है, कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो लिख लेते हैं हम लोग three plus one by root three है plus one by three plus root three है। अब यहाँ रूट थ्री माइनस थ्री से हम लोग माइनस कॉमन कर लेते हैं तो ये हो जाएगा one upon root three minus three से माइनस करेंगे तो ये थ्री माइनस रूट थ्री हो जाएगा। अब थ्री प्लस रूट थ्री को सॉल्व करें तो हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये क्या हो जाएगा, three into root three plus one into one, ये ऐसे गुणा हो जाएगा upon one into root three plus, अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा three minus root three minus ये इधर जाएगा three plus root three divided by three plus root three into three minus root three. अब ये हो गया three root three plus one upon root three plus, अब ये माइनस अंदर ले जाते हैं हम लोग तो थ्री माइनस रूट थ्री है, ये माइनस थ्री और माइनस रूट थ्री हो जाएगा अपान, अब ए प्लस बी और ए माइनस बी तो A square minus B square हो जाएगा। ये फार्मूला आपको पता होना चाहिए, A plus B into A minus B आपका है तो ये A square minus B square हो जाएगा। तो ये ए की जगह पे तीन है तो ये तीन का स्क्वायर हो गया माइनस बी, बी की जगह पे रूट थ्री है तो रूट थ्री का स्क्वायर हो गया। तो ये हो गया हमारा three root three plus one upon root three plus, ये देखिए तीन प्लस और तीन माइनस, ये दोनों कैंसिल हो गया और बचा क्या है यहाँ root three root three minus में दो बार है तो माइनस टू रूट थ्री हो गया, डिवाइडेड बाई ये तीन तीन नौ हो गया और रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा क्योंकि रूट एक्स इंटू एक्स हमारा एक्स हो जाता है, तो root three into root three three हो गया, नाइन माइनस थ्री, तो ये हो गया three root three plus one upon root three minus two root three by नौ में से तीन के छः हो गया और ये दो से कट कर दें तो ये आपका हो गया three root three plus one upon root three minus root three upon three, root three upon three का मतलब हो गया थ्री को हम लोग क्या ले सकते हैं root three into root three, तो रूट थ्री अपान थ्री का मतलब कि root three root three cancel हो गया, ये आ गया आपका वन बाई रूट थ्री। तो इसकी जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं वन बाई रूट थ्री। अब यहाँ पे हर रूट थ्री है, यहाँ पे भी हर रूट थ्री है तो अंश घट जाएगा, तो ये three root three plus one minus one upon root three, तो एक प्लस एक माइनस खत्म हो गया, तो ये आपका क्या बचा three root three by root three, root three root three खत्म हो गया, ये आपका आ गया थ्री, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो गया। तीसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, पैंतीस का स्क्वायर प्लस अड़तीस का square whole divided by question mark बराबर पाँच, तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या होगा, तो हम लोग मान लेते हैं क्वेश्चन मार्क की जगह पे एक्स है, तो ये लिखा है आपका पैंतीस का स्क्वायर प्लस अड़तीस का स्क्वायर डिवाइडेड बाई एक्स, हमने क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लिया, यहाँ पे भाग का चिन्ह है, एक्स बराबर पाँच हो गया। अब अड़तीस का स्क्वायर आपका होता है, पैंतीस का स्क्वायर होता है बारह सौ पच्चीस और अड़तीस का स्क्वायर होता है चौदह सौ चौवालीस। हम लोग मल्टीप्लाई भी करके देख सकते हैं, पैंतीस को पैंतीस से करेंगे तो पचपन पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच तीन पंद्रह दो सत्रह, तीन पच्चीस पंद्रह के पाँच हासिल एक, तीन तिक्के नौ एक दस, पाँच सात पाँच बारह के दो हासिल एक, ये आ गया बारह सौ पच्चीस। और अड़तीस का स्क्वायर करें तो अड़तीस का स्क्वायर आठ अठारह चौंसठ के चार हासिल छः, आठ तीन चौबीस और छः तीस, तीन अट्ठे चौबीस के चार हासिल दो, तीन तीन नौ दो ग्यारह, चार चार चार, ये चौदह सौ चौवालीस। तो बारह सौ पच्चीस प्लस चौदह सौ चौवालीस बटा एक्स बराबर पाँच। अब हमको एक्स की वैल्यू चाहिए तो तिरछा गुणा कर लेते हैं, पहले इसको जोड़ लें, पाँच और चार नौ, चार और दो छः, फिर चार और दो छः, गुणे एक बराबर हो जाएगा ये एक्स गुणे पाँच। अब एक्स हमको चाहिए तो पाँच इधर ले आएंगे तो पाँच इधर आएगा तो ये बटा में आ जाएगा, उधर गुणा में है तो ये बराबर एक्स। अब एक्स बराबर सोलह सौ उनहत्तर बटा पाँच, पाँच से भाग करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह हो गया और एक सोलह फिर पाँच तिया पंद्रह, फिर उन्नीस में जाएगा तो फिर पाँच तिया पंद्रह और पाँच अट्ठे चालीस, तीन सौ तैंतीस दशमलव आठ आपका आ जाएगा। आ, ये यहाँ पे हमने जब जोड़ा है तो ये एक एक दो हो जाएगा, ये छब्बीस सौ उनहत्तर होगा, छब्बीस सौ उनहत्तर तो छब्बीस सौ उनहत्तर तो ये पाँच बार जाएगा, देखिए पाँच बार जाएगा, पचम पच्चीस और एक छब्बीस, फिर पाँच से पंद्रह, फिर पाँच से तो पाँच सौ तैंतीस दशमलव आठ आ जाएगा हमारा। ऑप्शन आपका ई करेक्ट हो गया, none of the above. X की वैल्यू कितनी आ गई पाँच सौ तैंतीस दशमलव आठ और कोई भी ऑप्शन नहीं है पाँच सौ तैंतीस दशमलव आठ, तो हमारा ऑप्शन ई करेक्ट हो गया, none of the above. Question number four हमारा है एक सही तीन बटा पाँच प्लस एक सही दो बटा सात प्लस एक सही एक बटा चार, इसका सम करना है। तो एक सही तीन बटा पाँच का मतलब क्या होता है, एक पूरा पूरा और प्लस तीन बटा पाँच, तो one plus three by five हो गया। एक सही दो बटा सात का मतलब एक पूरा पूरा प्लस दो बटा सात, एक सही एक बटा चार का मतलब एक पूरा पूरा प्लस एक बटा चार। तो ये पूर्ण वाले हमारा one plus one plus one इकट्ठा इधर हो गया, one plus one plus one plus three by five plus two by seven plus one by four, इन तीनों को ऐड करेंगे तो ये हो गया थ्री प्लस, अब पाँच सात और चार, पाँच सात और चार का जो एलसीएम आएगा ये पाँच चौके बीस, सात दूनी एक सौ चालीस, सीधा सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी पाँच गुणे सात गुणे चार हो जाएगा, पाँच चौके बीस और बीस सत्ते सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस, इनका एलसीएम आएगा एक सौ चालीस। अब देखिए तीन बटा पाँच, तो पाँच तो यहाँ ऑलरेडी हमारा पहले से है, तो किससे गुणा करेंगे सात गुणे चार से, तो इसमें अट्ठाईस से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो ये आपका एक सौ चालीस हो जाएगा, प्लस दो बटा सात, यहाँ हर में सात पहले से है तो हम लोग पाँच गुणे चार से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी बीस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। एक बटा चार, ये एक बटा चार पहले से है तो पाँच सत्ते पैंतीस से हम लोग ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो हर आपका सबका एक सौ चालीस हो गया। तो ये तीन प्लस अट्ठाईस यहाँ तीन अट्ठे चौबीस के चार हासिल दो, ये हो गया चौरासी बटा एक सौ चालीस प्लस चालीस बटा एक सौ चालीस प्लस पैंतीस बटा एक सौ चालीस। अब जब सबका हर बराबर हो गया तो अंश जुड़ जाएगा, तो ये थ्री प्लस चौरासी प्लस चालीस प्लस पैंतीस बटा एक सौ चालीस, ये बराबर आपका आ गया थ्री प्लस ये हो गया पाँच चार नौ और चार तीन सात और आठ पंद्रह, एक सौ उनहत्तर बटा एक सौ चालीस। अब हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री प्लस एक सौ उनसठ, सॉरी एक सौ उनसठ बटा एक सौ चालीस। तो एक सौ उनसठ में एक बार जाएगा, अगर एक सौ उनसठ में हम लोग एक सौ चालीस से भाग दें तो ये हो गया एक सौ चालीस और बचा यहाँ पे आपका उन्नीस, तो एक तो पूरा पूरा हो गया और बचा क्या उन्नीस, एक सही उन्नीस बटा एक सौ चालीस और तीन एक मिलके चार हो गया, चार सही उन्नीस बटा एक सौ चालीस, ये हमारा आंसर हो गया, ऑप्शन डी करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा है एक सही आठ बटा नौ प्लस तीन सही दो बटा सात माइनस दो सही एक बटा सात प्लस ग्यारह सही एक बटा छः, इन सबको जोड़ना है। तो एक सही आठ बटा नौ का मतलब क्या होगा, one plus eight by nine, तीन सही दो बटा सात का मतलब तीन प्लस दो बटा सात, और दो सही एक बटा सात का मतलब दो प्लस एक बटा सात, दो प्लस एक बटा सात ये पूरे के बाहर माइनस लगेगा हमारा, प्लस ग्यारह सही एक बटा छः का मतलब ग्यारह प्लस एक बटा छः। तो अब पूर्ण वाले हमारे one plus three plus eleven है, तो एक प्लस तीन प्लस ग्यारह, ये तो प्लस वाले हो गए और माइनस ये दो हो गया, माइनस दो क्योंकि माइनस आएगा। अब बटा वाले देखिए आठ बटा नौ प्लस दो बटा सात और ये माइनस एक बटा सात होगा प्लस एक बटा छः, तो ये हो गया तीन एक चार और ग्यारह चार पंद्रह में से दो गया, ये हो गया तेरह प्लस आठ बटा नौ। अब दो बटा सात और माइनस एक बटा सात ये हर बराबर है तो अंश घट जाएगा, तो दो में से एक गया एक बटा सात हो गया और प्लस एक बटा सात और प्लस बचा आपका एक बटा छः, तो ये तेरह प्लस, अब इसको हम लोग जोड़ लेते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो सात अट्ठे छप्पन प्लस नौ बटा ये तिरसठ हो जाएगा प्लस एक बटा छः, तो ये हो गया तेरह प्लस छप्पन और नौ आपका हो जाएगा पैंसठ बटा तिरसठ प्लस एक बटा छः। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेते हैं, तो तेरह प्लस इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा पैंसठ गुणे छः प्लस एक गुणे तिरसठ बटा तिरसठ गुणे छः, तो ये हो गया तेरह प्लस ये पैंसठ गुणे छः आपका हो गया पैंसठ गुणे छः, छः पंचे तीस के जीरो हासिल तीन, तीन सौ नब्बे और तीन सौ नब्बे में तिरसठ जोड़ देंगे, तीन सौ नब्बे में तिरसठ तो ये हो गया तीन नौ छः पंद्रह के पाँच हासिल एक, चार सौ तिरपन, ये हो गया चार सौ तिरपन बटा तिरसठ गुणे छः, छः तीन अट्ठारह के आठ हासिल एक और ये तीन सौ अठहत्तर। अब चार सौ तिरपन में हम लोग तीन सौ अठहत्तर से भाग दे दें तो तीन सौ अठहत्तर इक्कम तीन सौ अठहत्तर, तेरह में से आठ गए पाँच, चौदह में से सात गए सात, ये हो गया बचा क्या तेरह पूरा पूरा हो गया प्लस वन एक सही, ये हो गया आपका पचहत्तर बटा तीन सौ अठहत्तर, तो टोटल तेरह एक चौदह हो गया, चौदह सही पचहत्तर बटा तीन सौ अठहत्तर, चौदह सही पचहत्तर बटा तीन सौ अठहत्तर। अब इसको देखिए ये कट करें तो आपके आ, अगर हम लोग तीन से कट करें तो तीन दो अच्छा, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन एक तीन, तीन दो अच्छा, तीन छक्के अट्ठारह, तो ये हो गया चौदह सही पच्चीस बटा एक सौ छब्बीस। तो कौन सा ऑप्शन हमारा चौदह से पच्चीस बटा एक सौ छब्बीस, ऑप्शन सी हमारा दिख रहा है, तो ऑप्शन सी करेक्ट।